हॉकी ओलंपियन का स्वागत करने एयरपोर्ट पहुंची खेल मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया मेडल देखकर भावुक हो गई। खेल मंत्री ने मेडल को पहले अपने मस्तक से लगाया, फिर मेडल विवेक के गले में पहनाया। उस वक्त उनकी आंखें खुशी से नम हो गई। जब विवेक सागर से पूछा गया कि अगली बार स्वर्ण पदक लाएंगे तो विवेक सागर का कहना था कि हाँ बिल्कुल, मैं मेडल का कलर चेंज करना चाहूंगा। उनकी इस बात पर खेल मंत्री ने खुशी व्यक्त करते हुए उनकी बात का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि अब शुरुआत हो गई है। विवेक सागर ने आसमान को छू लिया। दूसरे खिलाड़ियों के लिए वो रोल मॉडल बन गए हैं। दूसरे खिलाड़ियों को अब चाहिए कि वे भी विवेक सागर की तरह आसमान को छुएं। विवेक सागर ने यह साबित कर दिखाया है कि मध्य प्रदेश भी ओलंपिक मेडल जीत सकता है। देश के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाले हॉकी खिलाड़ी विवेक सागर ने कहा कि टोक्यो में जब तिरंगा लहराया तो वो हमारे लिए बहुत गर्व का क्षण था। ब्रॉन्ज मेडल के लिए जब हम खेलने गए तो गेम प्लान यही था कि जो भी है यहां से पाना ही है और हमें अपना बेस्ट देना है। डीएसपी रैंक के साथ मध्य प्रदेश शासन से सम्मान मिलने पर सागर ने कहा कि आज बहुत खुशी हो रही है, ये हमारा सपना था जो पूरा हो गया। मध्य प्रदेश में खिलाड़ियों को बेहतरीन सुविधाएं मुहैया कराई जा रही हैं।
ओलंपिक 2021 में भारतीय टीम जिसने ब्रॉन्ज मेडल जीता और 41 साल का सूखा खत्म किया, उस टीम के चमकते सितारे विवेक सागर हमारे साथ मौजूद हैं। विवेक, आपके गले में अभी भी वो ब्रॉन्ज मेडल हमें नजर आ रहा है, बहुत गर्व है हमें आप सब पर, आप पर और आप पूरी टीम पर। वे कैसा महसूस किया जब एक लंबे अरसे बाद 21 साल की उम्र में bronze medal?
Sir, I feel proud कि उस टाइम जब मुझे मेडल मिला और वहाँ पर उस पोडियम पे खड़े होना और 41 इयर्स के बाद आई फील सो प्राउड कि मैं उस टीम का हिस्सा था। ऐसा।
मध्य प्रदेश में जो कोचिंग के लिए तमाम सारी जो सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही हैं, जो कोचिंग स्टाफ है, उससे आप कितना हद तक संतुष्ट हैं?
या डेफिनेटली यहाँ पर जो कोचेस और जितनी भी ट्रेनिंग के ग्राउंडेड हैं, ग्राउंड जितने भी, वो काफ़ी अच्छे हैं और टॉप क्लास के हैं जो कि एक प्लेयर को चाहिए रहते हैं। कोचिंग से लेकर डाइट्स जितना भी है सब काफ़ी अच्छा है यहाँ पर सर। तो
अब विवेक सागर डीएसपी हो गए हैं। विवेक सागर का सपना था कि माँ के लिए घर बनवाना है, वो भी मध्य प्रदेश सरकार ने पूरा किया है। आज जो सम्मान समारोह हुआ उसको लेकर क्या कहना चाहेंगे?
मैं मध्य प्रदेश सरकार का धन्यवाद देना चाहता हूँ, मामा जी का भी, कि जिन्होंने मुझे, अ, मेरा सपना उन्होंने वादा किया, पद पे नियुक्त किया, तो धन्यवाद।
एक आखिरी सवाल है विवेक, मैच प्लान क्या था जब आप ब्रॉन्ज मेडल के लिए खेलने उतरे थे? कैप्टन ने आपसे क्या कहा था और क्या कुछ टीम ड्रेसिंग रूम में माहौल था उस समय?
यही था सर कि हमारे ऊपर डिपेंड था कि हम 41 ईयर का इतिहास उसको कंटिन्यू रहने देना चाहते हैं या चेंज करना चाहते हैं। तो ये चीज़ हमें मोटिवेट करी और ये था कि जो भी है आज का दिन है, इसके बाद लाइफ चेंज हो सकती है, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। तो ये चीज़ हमें काफ़ी मोटिवेट करी।
मनप्रीत जी ने क्या कहा था?
यही कि सर जो भी है चेंज हमें ही को करना है, वो हमारे ऊपर डिपेंड है। तो हमें पूरा जितनी भी जान हो पूरी जान आज ही के मैच में लगानी है। यस।
तो विवेक सागर हमारे साथ है, ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने जीता है। भारत को एक बार फिर इकतालीस साल बाद हॉकी में ओलंपिक्स में पदक मिला था और जो गेम प्लान था वो यही था कि अब हमारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है, जो भी है वो पाना ही पाना है। और भारतीय टीम ने साबित करके दिखा दिया कि एक बार फिर से स्वर्णिम युग हॉकी का देश में लौटने वाला है। कैमरामैन भारत बुंदेला के साथ Bansal News के लिए भोपाल से वासु चौरे।
विवेक सागर ये वो नाम है जिसने मध्य प्रदेश का गौरव बढ़ाया है। विवेक सागर इटारसी के छोटे से गांव चांदौन के रहने वाले हैं। विवेक के घर तक पहुंचने के लिए दो किलोमीटर की कच्ची और गड्ढों भरी सड़क से होकर पहुंचना होता है, लेकिन कांस्य पदक जीतने के बाद विवेक सागर के घर की सड़क बनना शुरू हो गई है। विवेक ने बताया कि वे अपने माता-पिता को एक तोहफा देना चाहते हैं। मध्य प्रदेश सरकार से मिलने वाली सम्मान निधि की राशि से वे एक पक्का मकान बनवाएंगे और अपने माता-पिता को तोहफे में देंगे।